Smart and legal guidance. Download the application now.
नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको डिस्कस करने वाला हूं। सभी वकीलों के मन में एक सवाल बहुत ज़्यादा तौर पे कंफ्यूजिंग कंफ्यूजन के तौर पे आता है। उस कंफ्यूजन को मैं दूर करने के लिए आपको बता रहा हूं कि Anticipatory Bail जो ग्रांट करी जाती है हमारा 438 crpc के अंदर ग्रांट करी जाती है, ये सभी लोग जानते हैं। और कहां पे आपको एप्लीकेशन मूव करनी होती है Anticipatory Bail की मांग करने के लिए, हमारा कोर्ट ऑफ सेशन के अंदर या फिर हाई कोर्ट के अंदर, ये बात क्लियर हो जाती है। लेकिन यहां पे एक इशू ये आता है कि मान लेते हैं कि कोर्ट ऑफ सेशन ने या हाई कोर्ट ने Anticipatory Bail में पर्टिकुलर क्लाइंट को ग्रांट करवा दी है। मैं एज एन एडवोकेट अपने क्लाइंट के बिहाफ पे Anticipatory Bail की एप्लीकेशन मूव करी और कोर्ट ने मेरे क्लाइंट को Anticipatory Bail दे दी है। अब ये कंफ्यूजन वाली बात है कि भाई Anticipatory Bail मेरी कितने टाइम तक के लिए कोर्ट ने ग्रांट करी है। कि फॉर एग्जांपल पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर दी, बट मैं तो Anticipatory Bail ले रखी है, अब पुलिस मुझे अरेस्ट नहीं कर सकती है, यानी कि मेरे क्लाइंट को अरेस्ट नहीं कर सकती है। क्यों? क्योंकि Anticipatory Bail मैंने कोर्ट से, कोर्ट ऑफ सेशन या हाई कोर्ट से अपनी ग्रांट करवा रखी है। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि Anticipatory Bail क्या मेरी ट्रायल खत्म होने तक रहेगी, यानी कि पुलिस मुझे ट्रायल जब तक चल रहा है, जितने साल बीत गए ट्रायल को चलते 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 चलते, तो क्या पुलिस मुझे अरेस्ट नहीं कर सकती? क्या मेरी जो Anticipatory Bail का जो टाइम पीरियड है वो क्या अनलिमिटेड है, जब तक ट्रायल खत्म नहीं होता जब तक मुझे Anticipatory Bail मिली हुई है? या फिर अगर पुलिस जो है अपना चार्जशीट फाइल कर देती है कोर्ट के अंदर, तो क्या मेरी Anticipatory Bail कैंसिल हो जाती है, मेरे को regular bail लेनी पड़ती है? The answer is यहां पे डिपेंड करता है केस टू केस। अभी अगर मैं जजमेंट की बात करूं, Sushila Agarwal versus state NCT of Delhi 2020 supreme court, इसी पॉइंट को यहां पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने अभी क्लैरिफाई करा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने साफ शब्दों में बोला है कि ये डिपेंड करता है कि आपके द्वारा, आपने जिस कोर्ट से अपनी Anticipatory Bail ली है, कोर्ट ऑफ सेशन हो सकता है, हाई कोर्ट हो सकता है, ठीक है, तो उन्होंने एंटीसिपेटरी आपको बेल दे दिया। अगर जनरल रूल की बात करूं तो Anticipatory Bail में कोई टाइम पीरियड नहीं होता भैया, जितने टाइम तक के लिए आपको Anticipatory Bail मिली हुई है वो अनलिमिटेड है, ठीक है। लेकिन अगर एक्यूज जो है Anticipatory Bail ले जाने के बाद वो सोचे कि चलो मैं अब दूसरा अपराध कर देता हूं, तो एक्यूज ने क्या करा, मैं, जो मेरा क्लाइंट था उसने एक और अपराध कर दिया। अब वो एक और अपराध करने का मतलब अब एक्यूज कह रहा है पुलिस वालों को, ये देखो मेरे पास तो Anticipatory Bail है, अब तुम मुझे अरेस्ट नहीं कर सकते हो। तो क्वेश्चन is, तो क्या यहाँ पे जो नया अपराध करा, दूसरा अपराध करा, तो क्या उसमें मेरे क्लाइंट को जो पुराने वाले ऑफेंस के अंदर Anticipatory Bail ली गई है उसमें प्रोटेक्शन मिलेगी? The answer is no, protection नहीं मिलेगी। तो जो मेरे क्लाइंट ने दूसरा अपराध करा, उस अपराध करने की वजह से पुलिस जो है मेरे क्लाइंट को अरेस्ट कर सकती है। दूसरी तरफ देखा जाए तो जो कोर्ट ने मेरे को Anticipatory Bail ग्रांट करी है वो भी कोर्ट कैंसिल कर देगा कि भाई हमने तुम्हारे को Anticipatory Bail अपराध करने के लिए थोड़ी ना ग्रांट करी थी, पहले वाले अपराध में तुम बाहर जाके और अपराध करने लग रहे हो, तो तुम्हारी Anticipatory Bail को कैंसिल करा जा सकता है, कैंसिल कर दी जाती है। तो यहां से मेरा क्लाइंट दोनों तरह से अब फंस जाएगा कि पहले वाले अपराध में जो उसका Anticipatory Bail हुई है वो भी कैंसिल हो गई, नए वाले अपराध में उसके ऊपर एफआईआर दर्ज होकर उसको पुलिस ने अरेस्ट भी कर लिया, तो यहाँ पे अब दोनों सिचुएशन में फंस जाएगा। तो याद रखिएगा Anticipatory Bail जो है वो अनलिमिटेड टाइम पीरियड के लिए होती है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि अगर एक्यूज यहाँ पे कंडीशंस का पालन नहीं कर रहा है तो कोर्ट Anticipatory Bail ग्रांट करते टाइम लिमिट भी लगा सकती है कि जब तक चार्जशीट फाइल नहीं होती तुमको Anticipatory Bail दी जाती है। जैसे चार्जशीट फाइल हो जाएगी उसके बाद एक्यूज तुम्हारे को जो है कंसर्न्ड कोर्ट के पास जाके regular bail लेने के लिए आना पड़ेगा। Regular bail हमें कहां से दी जाती है? Section number 437 of the CrPC and section number 439 of the CrPC. अगर 437 की मैं बात करूं तो वो कोर्ट ऑफ सेशन से आपको regular bail लेनी होती है। अगर मैं 439 की बात करूं तो वो हाई कोर्ट से आपको अपनी regular bail लेनी पड़ती है। सीआरपीसी के प्रोविजंस है, ये डिपेंड करता है कि आपने कौन सा अपराध करा है और कौन से अपराध में आपकी एफआईआर दर्ज हुई है और कितना बड़ा अपराध है, कितना छोटा अपराध है, तो ये डिपेंड करा जाएगा कि कोर्ट यहाँ पे बेलेबल ऑफेंस के तौर पे अपना अगर बेल देगा तो वो तो कोई बात नहीं है, 436 के अंदर regular bail तो आपको अपना मिल जाती है अगर बेलेबल ऑफेंस है तो। लेकिन अगर नॉन बेलेबल होता है ना, उसमें मेन पॉइंट आता है 437 एंड 439 ऑफ द CrPC का। तो मैंने आपको डाउट क्लियर कर दिया है। जितने भी वकीलों के दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा था बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग वाला कि Anticipatory Bail क्या लिमिट लगाई जा सकती है, बिल्कुल लगाई जा सकती है, लेकिन क्या जनरल रूल के तौर पर अनलिमिटेड होती है? बिल्कुल अनलिमिटेड होती है, कोई टाइम पीरियड नहीं होता। क्या बीच में कभी कोर्ट कैंसिल कर सकता है Anticipatory Bail को? हाँ जी, बिल्कुल कर सकता है। क्या उसके बाद मैं regular bail ले सकता हूँ? हाँ जी, आप regular bail ले सकते हो। बात खत्म। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद अगर आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और अपने अदर जो लॉयर्स हैं और अपने लॉ स्टूडेंट्स हैं और अपने लॉ लॉयर्स के अपने जो आपके फ्रेंड्स हैं, कलीग्स हैं, उनको वीडियो को शेयर करके अपडेट जरूर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।